नमस्कार दोस्तों, मैं V Chaturvedi PATHFINDER EDUCATION YouTube channel पर आप सभी मित्रों का स्वागत करता हूँ। मित्रों, आपसे निवेदन है कि यदि हमारे चैनल पर आप प्रथम बार हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा लें, जिससे शिक्षा जगत संबंधी जो भी महत्वपूर्ण अपडेट हो वह हमारे चैनल के माध्यम से यथाशीघ्र आपको प्राप्त हो सके। जैसा कि आज के समाचार पत्रों में सबसे महत्वपूर्ण सूचना निकल के आ रही है, छात्रों ने किया हल्ला बोल का प्रदर्शन। प्रेस कॉन्फ्रेंस के द्वारा यूपी ट्रिपल एस सी आदि जो आयोग है उनको जगाने का काम विद्यार्थियों ने किया। सरकार की नीतियाँ गिनाई, सरकार ने जो वादे किए थे उसको उनको याद दिलाया। साथ ही साथ यह स्पष्ट करने का प्रयास किया कि जो सरकारी आंकड़े प्रस्तुत किए जा रहे हैं विद्यार्थियों के समक्ष और आम जनता जो उत्तर प्रदेश की है या पूरे देश की है उनके समक्ष, उसके क्या मायने हैं और सच्चाई में कौन से आंकड़े सच्चे हैं और कौन से गलत तथ्य प्रस्तुत किए जा रहे हैं। जितने भी बात कही गई उनमें से कहा गया कि ढाई करोड़ जो है रोजगार उत्तर प्रदेश सरकार ने दिया, लेकिन ढाई करोड़ रोजगार में किसको रोजगार मिला इस बात की चर्चा नहीं थी। इसी को अभ्यर्थियों ने स्पष्ट किया। यूपी ट्रिपल एस सी से निकलने वाली जो 24 भर्तियां थी उनमें से 22 भर्तियां अभी तक लंबित हैं। एक वैकेंसी आज स्वयं कैंसिल कर दी गई। तो इस तरह से इन सारे मामलों को अभ्यर्थियों ने उठाया। आज प्रयागराज से भी कुछ अभ्यर्थी यूपी ट्रिपल एस सी पे धरना प्रदर्शन के लिए निकले हैं और यह प्रदर्शन जारी भी रहेगा। कारण है कि सरकार इस चीज़ को गहनता से लेना नहीं चाहती है और अभ्यर्थियों की मांग सुनने के लिए तैयार नहीं है। अभी तक माध्यमिक का जो फॉर्म आया था, निरस्त हुआ था, अभी तक उसको फिर से जारी भी नहीं किया गया है। तो अभ्यर्थियों में रोष तो रहेगा ही। अगली महत्वपूर्ण अपडेट निकल के आ रही है, उत्तर प्रदेश शासन वर्ष 2020 तक नियुक्त सभी तदस्थ शिक्षकों को शीघ्र नियमित करने की मांग के बारे में विचार कर रहा है। शिक्षक विधायक माननीय ध्रुव कुमार त्रिपाठी ने अवगत कराया कि संगठन के प्रयास से उत्तर प्रदेश शासन वर्ष 2020 तक नियुक्त सभी तदस्थ शिक्षकों को विनियमित करने जा रही है। हालाँकि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षक संघ ने नेताओं तथा शिक्षक विधायकों द्वारा पूर्व से यह मांग की जा रही थी कि प्रदेश के सभी सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में अद्यतन कार्यरत तदस्थ शिक्षकों को जो राजकोष से वेतन पा रहे हैं उन्हें निरस्त करते हुए आगे की फिर से वैकेंसी को कराया जाए, परीक्षा के माध्यम से कराया जाए। तो यह चुनावी एक लॉलीपॉप निकल करके आ रहा है और बता रहे हैं कि उनको फिर से नियमित करेंगे। अब वह जो अभ्यर्थी आस लगाए बैठे हुए हैं कि वैकेंसी आएगी, वह इंतज़ार करते जा रहे हैं और ये नए नियम बनते जा रहे हैं। उम्मीद है कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा विरोध होगा। ऐसा संभव नहीं होगा क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था कि इसको निरस्त करके फिर भर्ती प्रक्रिया फिर से कराई जाए और परीक्षा इसमें अनिवार्य कर दिया था।
हालाँकि देखते हैं क्या होगा, जैसा भी होगा आपको सूचना हमारे चैनल के माध्यम से दी जाएगी। लेकिन एक बहुत बड़ी जो विडंबना निकल के आ रही है वो यह है कि इन सब मामलों में तदर्थ शिक्षक आदि को लेकर के जो माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड के द्वारा निकाली जानी थी विज्ञप्ति, साथ ही साथ जो विज्ञापन आया था, निरस्त हुआ था, वह सारी चीज़ें अब निरस्त नज़र आ रही हैं तब तक जब तक यह मामला सॉल्व ना हो जाए। पहले यह मामला सॉल्व होगा, उसके बाद ही कहीं जा कर के जो नया विज्ञापन है वह जारी हो पाएगा। यहाँ जो है टेट की भी बात चल रही है और 31 तारीख से टेट भी लागू कर दिया जा रहा है इंटर कॉलेज के सभी वैकेंसीज पर। अगली महत्वपूर्ण अपडेट निकल के आ रही है, डीएलएड 2021 में होगी प्रवेश परीक्षा। प्रदेश के सभी शिक्षक भर्तियों में योगी सरकार लिखित परीक्षा करा ही रही है ताकि मेधावियों को अवसर मिले। अब बीएड की तर्ज पर DElEd diploma in elementary education में भी उन्हीं अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा जो कि एंट्रेंस क्वालिफाई करेंगे। तो डीएलएड 2021 में अब एंट्रेंस होगा, यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। जो भी अभ्यर्थी इसमें शामिल होना चाहते हैं वह अपनी तैयारी जारी रखें, क्योंकि अब मेरिट के आधार पर यह नहीं किया जाएगा, डीएलएड अभ्यर्थी नहीं कर सकते। अगली महत्वपूर्ण अपडेट निकल के आ रही है, लिपिक और सहायक के चौदह सौ चौबीस पद पर भर्ती के लिए जारी विज्ञापन रद्द। बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार विकास में भर्ती के लिए जारी हुआ था विज्ञापन। यह सूचना यूपी ट्रिपल एस सी से बाल विकास सेवा योजना एवं पुष्टाहार विभाग में कनिष्ठ लिपिक व सहायक के 1424 पदों पर भर्ती के लिए तीन चरणों में जारी विज्ञापनों को निरस्त कर दिया गया है। विभाग ने तीन अलग अलग याचन पर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा इसको निरस्त किया है। यूपी ट्रिपल एस सी ने वर्ष 2006, 2009 और 2011 में नि, इसे निकाला था। आवेदकों से 15 फरवरी से अगले 60 दिनों के भीतर अपने जो शुल्क लगे हैं, पैसे फॉर्म भरते वक्त लगे हैं, उनको वापस लेने का आग्रह किया है, आदेश दिया है कि जिनको भी जो लोग फी फॉर्म डाले थे वो अपना पैसा वापस कर लें, भर्ती प्रक्रिया को निरस्त कर दिया गया है। अगली महत्वपूर्ण अपडेट निकल के आ रही है, एडेड महाविद्यालयों में 2003 असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती शुरू। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने करीब चार साल बाद असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों की भर्ती निकाली है। इसमें विज्ञापन संख्या 50 के तहत 2003 जो भर्ती है वह प्रक्रिया शुरू की गई है और यह बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। कल ही की न्यूज़ में स्पष्ट रूप से यह आ गया था शाम को कि एडेड महाविद्यालय में 2003 असिस्टेंट प्रोफेसर की जो भर्ती प्रक्रिया थी काफ़ी दिनों से रुकी हुई थी, उसमें काफ़ी अड़चने थी, वह सब दूर करते हुए विज्ञापन जारी कर दिया गया है, फॉर्म भरने शुरू हो गए हैं।
दिया है। सहायता प्राप्त डिग्री कॉलेजों में इन दिनों असिस्टेंट प्रोफेसर के करीब पैंतालीस सौ पद खाली हैं। आयोग के सचिव डॉक्टर वंदना त्रिपाठी ने बताया कि लिखित परीक्षा चार चरणों में कराई जाएगी। प्रथम चरण की परीक्षा की शुरुआत 26 मई से होगी। तो यह भी महत्वपूर्ण अपडेट है कि 26 मई से जो प्रथम चरण होगा अभ्यर्थियों का परीक्षा का वो होगा, मतलब कि वैकेंसी को पार्ट पार्ट में किया जा सकता है और इनका जो प्रथम चरण होगी परीक्षा का वह आप देख रहे हैं स्पष्ट दिया है कि 26 मई तक प्रथम चरण की परीक्षा कराई जाएगी। वही न्यूज़ अलग अलग समाचार पत्रों में दे रखा है, जैसे एडेड महाविद्यालयों में 2003 पदों की भर्ती प्रक्रिया शुरू। यह आज और कल दोनों के बेस पे महत्वपूर्ण अपडेट थी, क्योंकि डिग्री कॉलेजों के प्रचार के लगभग 610 अभ्यर्थी सफल भी हुए हैं साक्षात्कार में। इसकी भी सूचना आज के समाचार पत्रों में छपी हुई है। तो डिग्री कॉलेज से संबंधित जो भी अभ्यर्थी हैं वह फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म ऑनलाइन होना शुरू हो गया है, कल फॉर्म आ गया है। अगली महत्वपूर्ण अपडेट निकल के आ रही है सिविल अभियंता दो अभियंता 2019 के साक्षात्कार 22 से। यह उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से निकली हुई भर्ती है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सम्मिलित राज्य अभियांत्रिकी परीक्षा 2019 के लिए साक्षात्कार कार्यक्रम जारी कर दिया है। लिखित परीक्षा में सशर्त चयनित अभ्यर्थियों का साक्षात्कार 22 फरवरी से शुरू होकर 6 मार्च तक चलेगा। साक्षात्कार का प्रपत्र आयोग की वेबसाइट पर अपलोड हो गया है। आयोग में दो पाली में साक्षात्कार लिया जाएगा। प्रथम पाली में सुबह 10 व द्वितीय पाली में साक्षात्कार दोपहर 2 बजे से शुरू होगा। तो इन अभ्यर्थियों के साक्षात्कार कार्यक्रम जारी कर दिए गए हैं, आप सभी इसको देख लें। अगली महत्वपूर्ण अपडेट निकल रही है लोक सेवा आयोग से ही। लोक सेवा आयोग पर एक वैकेंसी में गड़बड़ी करने के जो आरोप हैं वो लग रहे हैं। खंड शिक्षा अधिकारी की वैकेंसी, आपको पता है खंड शिक्षा अधिकारी के जो रिजल्ट है उसे आउट किया गया है जब, तो उसमें कुछ अभ्यर्थी जो पिछड़े वर्ग के थे उनका कहना है कि उनका चुनाव कम हुआ है, उनकी संख्या कम है और आयोग इस पर ध्यान नहीं दिया है, नियमों को ताक पे रख करके वैकेंसी को आगे बढ़ा रहा है। तो इस तरह से आरोप लग रहा है लोक सेवा आयोग पर। अगली महत्वपूर्ण अपडेट निकल के आ रही है, अर्हता के विवाद में फंसी हिंदी की कई चयनितों की फाइलें। अर्हता को लेकर के कुछ ऐसे अभ्यर्थी भी हैं जो अभी भी फंसे हुए हैं लोक सेवा आयोग में एलटी ग्रेड परीक्षा से संबंधित। एलटी ग्रेड परीक्षा के तमाम ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनके डॉक्यूमेंट निदेशालय भेजे जा चुके हैं, किंतु कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जो कि अभी भी अधर में लटके हुए हैं, उनकी फाइलें फंस गई हैं। और मेन मामला है उनकी अर्हता को लेकर के जो विवाद पैदा हुआ है उसका निपटारा न होने के कारण ना विवाद निपटा है और ना ही भर्ती प्रक्रिया इनकी आगे बढ़ पाई है। अगली महत्वपूर्ण अपडेट निकल के आ रही है, स्कूलों ने यूपी बोर्ड प्रयोगात्मक परीक्षा की तिथियाँ की जारी। यूपी बोर्ड की ओर से दूसरे चरण में प्रयोगात्मक परीक्षा 13 फरवरी से शुरू हो गई है। प्रयोग Prayagraj मंडल में प्रयोगात्मक परीक्षा दूसरे चरण में रखी गई है। बोर्ड की ओर से परीक्षा कार्यक्रम जारी होने के साथ ही विद्यालय निरीक्षक के निर्देश पर जनपद में सभी स्कूलों में प्रयोगात्मक परीक्षाओं का भी प्रक्रिया शुरू हो गई है। तो इस तरह से अलग अलग डेट्स जारी कर दी गई हैं परीक्षा की, आप देख सकते हैं। जैसे रसायन विज्ञान की प्रयोगात्मक परीक्षा 18 फरवरी, जीव विज्ञान की 19 फरवरी दी गई है। इन्हीं सारी महत्वपूर्ण सूचनाओं के साथ मित्रों, सूचना सुनने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you very much.
हरी है।